Hello everyone and once again welcome to digital marketing course by WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक और बहुत ही एडवांस कॉन्सेप्ट को समझने वाले हैं जो है हमारा UTM Parameters. ये एक कॉन्सेप्ट है जो केवल Facebook Ads में ही नहीं बल्कि गूगल एड्स में भी यूज होगा, UTM Parameters, राइट। इसी को हम लोग URL ट्रैकिंग भी बोलते हैं और इसी चीज़ को हम लोग URL Parameters भी बोलते हैं। तो अगर इनमें से कोई भी नाम आपके सामने आ रहा है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, हम सेम चीज़ की ही बात कर रहे हैं। अब समझो कॉन्सेप्ट क्या है। इसके लिए मैं सबसे पहले आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ। मैं आ जाता हूँ यहाँ गूगल पे और मैं यहाँ कुछ सर्च करता हूँ। ठीक है, मैंने सर्च किया जैसे यहाँ पर Digital Marketing Courses, राइट। मैं Digital Marketing Courses यहाँ पर सर्च करता हूँ, बड़े सारे मुझे ऐड दिखाई देते हैं। मैं किसी एक स्पेसिफिक ऐड के ऊपर जा रहा हूँ, जैसे मैं दो एड्स ओपन किए, उसके बाद मैं तीसरा ऐड जो है वो ओपन करता हूँ और इनको मैं चेक करता हूँ। ठीक है, तो लेट मी शो यू जिस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। ओके, हेयर इट इज़. इस थर्ड वाले एग्जाम्पल के आ, को आप लोग देखो, यहाँ पर जो ये यूआरएल है, ठीक है, थोड़ा सा बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा आपको। तो ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर जो यूआरएल है, इसमें ये मैं यूआरएल पहले एक बार कॉपी कर लेता हूँ और मैं ये यूआरएल लेकर आ रहा हूँ यहाँ पर और इसको मैं यहाँ पेस्ट कर रहा हूँ। तो एक्चुअली जो हमारा पेज है, जो हमारा लैंडिंग पेज है या जो ये वेबसाइट है, वो तो केवल ये चीज़ है, ठीक है, इतनी ही चीज़ है केवल। मैं इसको अगर यहाँ पर कॉपी करता हूँ और केवल इसको ही मैं ओपन करता हूँ तो आप देखो इसको मैं ओपन कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो इस चीज़ में और इस चीज़ में, यानी इस पेज में और इस पेज में क्या आपको कोई फ़र्क दिख रहा है? कोई भी फ़र्क नहीं। जो पेज ये है सेम पेज ये भी है, इन दोनों ही पेजेस में कोई भी फ़र्क नहीं है। फिर आखिर ये वाला जो हमारा यूआरएल है, इसको मैं कॉपी करता हूँ, ये वाला जो वाला हमारा यूआरएल है, ये इस स्पेसिफिक यूआरएल से, ये जो यूआरएल वन जो मैंने पहले लिया था यूआरएल वन और इस यूआरएल टू में क्या फ़र्क है? जब दोनों ही चीज़ें एक ही पेज के ऊपर जा रही हैं तो आखिर ये दोनों अलग कैसे हो सकते हैं? ये इतना कॉम्प्लिकेटेड किस तरीके से हो सकता है? मैं इसमें ये और चीज़ हटा देता हूँ यहाँ से, इसकी ज़रूरत नहीं क्योंकि इसको हम लोग नहीं डिस्कस करें। इतनी ही चीज़ को समझो कि ये वाला जो पार्ट है, अगर मैं इसको ओपन करता हूँ, देखो इसको भी मैं ओपन करता हूँ तो भी ये उसी पेज के ऊपर जाएगा। तो आखिर ऐसी कौन सी चीज़ है जो अलग है? मतलब ये यूआरएल्स अलग हैं और यूआरएल सेम पेज के ऊपर जा रहे हैं, तो ये यूआरएल्स अलग क्यों हैं? और इसमें इन दोनों यूआरएल्स में ये जो एक्स्ट्रा चीज़ आपको एक दो लाइंस दिख रही है, एक्स्ट्रा लाइंस क्या है? तो हम बात को बहुत ध्यान से समझते हैं। देखो यहाँ पर अगर आप देखो तो ये लिखा हुआ है सोर्स गूगल, मतलब गूगल से ये यूआरएल हिट हुआ, मतलब गूगल से ये यूआरएल हिट हुआ और वही हुआ भी। आप देखो मैं पहले गया था गूगल के ऊपर और गूगल से ये यूआरएल हिट हुआ, तो ये इन्फॉर्मेशन जो है वो यूआरएल के साथ जुड़ गई, ठीक है, कि ये जो यूआरएल हिट हुआ ये गूगल से हुआ। सीपीसी हुआ यानी कॉस्ट पर क्लिक, जो हम कैंपेन, क्योंकि हमने ऐड पे क्लिक किया, अगर आप देखें यहाँ पर तो हम लोगों ने नीचे नहीं क्लिक किया था कहीं पर भी।
हम लोगों ने यहाँ पर ऐड पे क्लिक किया है, इसलिए वो इन्फॉर्मेशन कैरी कर रहा है। अगर मैं बिना किसी ऐड पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखो सिंपली ये ओपन हो गया और आगे जो आप देखो तो इसमें कोई भी UTM Parameter नहीं लगा हुआ है, ठीक है, नॉर्मली ओपन हो गया। बस इस ऐड के साथ आप देख रहे हो तो ये UTM Parameters लगे हुए हैं, ठीक है। तो पहली बात, ये कुछ इन्फॉर्मेशन कैरी कर रहा है कि विजिटर क्लिक करके कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो विजिटर गूगल से आ रहा है, सोर्स गूगल है, मीडियम सीपीसी है, ठीक है। कैंपेन का नाम, मतलब वो लोग जो एडवर्टाइजर जो एड्स रन कर रहे हैं उन्होंने कैंपेन का नाम क्या रखा है वो भी हमें यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। मार्केटिंग कोर्सेज जो मैंने टर्म डाला था Digital Marketing Courses, ठीक है, जो सर्च डाला था वो भी यहाँ शो कर रहा है। बट ये हमारे लिए नहीं है, मतलब ये उस उन लोगों के लिए नहीं है जो सर्चेस कर रहे हैं, ये किसके लिए, जिसने एड रन किया, यानी कि एडवर्टाइजर के लिए। बात समझो, यानी कि जब ये इंफॉर्मेशन यूआरएल से अटैच हो जाती है, ठीक है, ये वाली जब इंफॉर्मेशन यूआरएल से अटैच हो जाती है तो ये सेम इंफॉर्मेशन हमें एनालिटिक्स में भी दिखती है। तो ये हमें और ज़्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है कि आखिर विजिटर कहाँ से आ रहा है, ठीक है, बात समझ रहे हो आप। तो जब कभी भी हम ऐड बनाएंगे, मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, जब कभी भी हम कोई ऐड बनाएंगे, ठीक है, तो हम लोग बहुत सारे एड्स बनाते हैं। जैसे कैंपेन का हम लोगों ने जो स्ट्रक्चर देखा था उस पर फिर से आते हैं हम लोग। हमारा एक कैंपेन होता है और कैंपेन के अंदर गाइस क्या होता है, कैंपेन के अंदर हमारे पास होता है एड सेट, ठीक है, एड सेट कह लें या एड ग्रुप कह लें, इससे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों एक ही चीज़ें होती हैं, ठीक है। एड सेट या एड ग्रुप होता है और इसके अंदर हमारे पास बड़े सारे मल्टीपल जो हैं वो एड्स होते हैं, ठीक है, मल्टीपल एड्स होते हैं। तो अगर इन एड्स के ऊपर क्लिक करके विजिटर्स हमारे पास आ रहे हैं और हम ये जानना चाहते हैं कि वो इस एड से आ रहे हैं, यानी एड नंबर वन से आ रहे हैं या एड नंबर टू से आ रहे हैं, तो हम क्या करते हैं कि हम इन एड्स के साथ क्या करते हैं, एक UTM Parameters ऐड कर देते हैं। क्या करते हैं, UTM Parameters. अभी दिखाऊंगा मैं आपको किस तरीके से मुझे ये ऑप्शन दिखेगा या आपको किस तरीके से ऑप्शन दिखता है। तो जब कभी भी आप ऐड क्रिएट करने जाओगे ऐड वाले लेवल पे, तो हर ऐड के साथ उस यूआरएल में आप UTM Parameter जोड़ दोगे। UTM Parameter आप ये जोड़ोगे कि ये सोर्स जो है, इसका सोर्स क्या है, इसका जो सोर्स है वो है आ, हमारा Facebook, ठीक है, Facebook से आ रहा है विजिटर। और इसका जो मीडियम है वो क्या है, मीडियम है यहाँ पर डिस्प्ले ऐड अगर आप रन कर रहे हो, वीडियो ऐड रन कर रहे हो, ठीक है, इमेज ऐड रन कर रहे हो, कौन सा ऐड आप रन कर रहे हो, तो वो मीडियम हो गया। कंटेंट का क्या नाम है, एड वन था, ठीक है, एड वन में मैंने बात करी थी कराउजल की, ठीक है, कराउजल ऐड था ये, तो हमने लिख दिया। तो ये सारी information हमें एनालिटिक्स में दिखाई देगी, ठीक है। याद है हम लोगों ने बात करी थी गूगल एनालिटिक्स की, आ, कि गूगल एनालिटिक्स तो चलो अलग चीज़ होती है, बट हम यहाँ पर थोड़ी सी बात करेंगे Facebook एनालिटिक्स की। तो ये सारी जो information है हमारी वो Facebook एनालिटिक्स में दिखाई देगी और उसमें हमें पता चलेगा कि इस सोर्स से कितने लोग आए, इस मीडियम से कितने लोग आए। तो हर एक इंडिविजुअल ऐड की हम ट्रैकिंग कर सकते हैं। इसके लिए हम लोग UTM Parameters को यूज़ करते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ इसका ऑप्शन आपको कहाँ पर दिखता है।
तो फॉर एग्जांपल हम लोग जब एड्स मैनेजर में आएंगे और आप जब ऐड क्रिएट करेंगे, जैसे मैं ऐड के ऊपर यहाँ पर आता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं ऐड के ऊपर आता हूँ और मैं क्रिएट के ऊपर क्लिक करूँगा, ठीक है, ऐड क्रिएट करने जा रहा हूँ, मैं नया ऐड एक्चुअली बनाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो जब आप नया ऐड बनाने जाएंगे और इस ऐड वाले लेवल पे आएंगे, ठीक है, मैं ऐड वाले लेवल पे आता हूँ, मतलब फाइनल लेवल पे ये ऑप्शन आपको दिखता है, ठीक है, आप ऐड वाले लेवल पर आएंगे और नीचे अगर आप आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको UTM Parameters मिलेंगे कि भाई आप ये इन्फॉर्मेशन एंटर करो, ठीक है। मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको, हम लोग और नीचे आ जाते हैं। तो ट्रैकिंग, ये ट्रैकिंग से ही रिलेटेड है क्योंकि हमें इससे पता चल रहा है कि हमारी वेबसाइट के ऊपर कौन-कौन से जो है सोर्स से लोग आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि एक्चुअली वो जा तो वेबसाइट के ऊपर ही रहे ना, मतलब ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो जाएंगे तो वेबसाइट के ऊपर ही ना। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं एक बार, ओके, लेट इट लोड, ये थोड़ा सा कभी-कभी टाइम लेता है लोड करने में, तो इसमें हम लोगों को कोई टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लेता है ये क्योंकि Facebook थोड़ा सा हैवी है और ये थोड़ा सा टाइम लेता है। कभी-कभी गूगल पे भी जब हम लोग सीखेंगे तो गूगल भी थोड़ा सा टाइम लेता है, बट Facebook कुछ ज़्यादा ही टाइम लेता है कभी-कभी किन्हीं किन्हीं केसेस में। तो हम लोगों ने जो मैसेंजर वाले एग्जाम्पल्स देखे थे उसमें तो बहुत ज़्यादा ही टाइम लगता है, ठीक है, Facebook में। तो ये एक प्रॉब्लम है Facebook के साथ। ओके, लेट इट लोड, एक बार इसको हम लोग लोड हो जाने देते हैं और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ये किस तरीके से काम करता है। तो UTM Parameters गाइज कुछ भी नहीं है, इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं और आसान लैंग्वेज में कि UTM Parameters हमें ट्रैकिंग में हेल्प करते हैं। जो इन्फॉर्मेशन हमारी यहाँ पर स्टोर होगी उसी इन्फॉर्मेशन को जो है यूआरएल में जो हमारी इन्फॉर्मेशन स्टोर होगी उसी इन्फॉर्मेशन को ये वापस एनालिटिक्स में भेजने में हमें हेल्प करते हैं। तो ये होते हैं एक्चुअली हमारे UTM Parameters. तो यहाँ पर आप देखो जैसे UTM Parameters या URL Parameters लिखा हुआ है, तो इसी को यूज़ करके हम जो है URL Parameters को क्रिएट करते हैं। तो मैं एक बार ऊपर आ जाता हूँ यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर देखो ऐड अ वेबसाइट यूआरएल लिखा हुआ है। जब आप ऐड अ वेबसाइट यूआरएल मतलब कहाँ पर आप लेकर जाना चाहते हैं यूज़र को, तो मैं यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल लिखता हूँ। जैसे मैंने WsCube Tech के ऊपर मैं लेकर जाना चाहता हूँ, बट इसके साथ UTM Parameters या URL Parameters मुझे कौन से ऐड करने हैं, तो बिल्ट अ URL Parameter का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा है, इसको मैं ओपन कर लूँगा। अब मैं यहाँ कैंपेन का सोर्स रख दूंगा। कैंपेन का जो सोर्स है वो है हमारा Facebook, कैंपेन का जो मीडियम है वो है हमारा इमेजेस, राइट। कैंपेन का जो नेम है वो कैंपेन का नेम आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। कैंपेन का नेम हम रख सकते हैं, जो भी हमारे कैंपेन का नेम है, जैसे ट्रैफिक है, ठीक है, ट्रैफिक कैंपेन फॉर दिल्ली हम रन कर रहे हैं, तो ये हमारे कैंपेन का नेम हो गया। कैंपेन का कंटेंट क्या है, कैंपेन का कंटेंट जो है वो हमारा ऐड का जो नेम है वो हम ले लेंगे कि जो कैंपेन का कंटेंट है वो हमारे ऐड का नेम है। तो ये देखो ये हमारा जो है URL Parameters बन रहा है, ठीक है, ये हमारे URL Parameters होते हैं। तो अब कोई अगर इस स्पेसिफिक ऐड के ऊपर जो मैंने यहाँ पर, मैं इसको लिखता हूँ एक बार, ये जो यूआरएल मैंने निकाला है, तो देखो ये यूआरएल बिल्कुल वैसा ही यूआरएल है जैसा यहाँ पर हम लोग यूआरएल देख रहे थे। तो अब जब मैं ये UTM Parameter इस ऐड के साथ ऐड कर दूंगा और इसके ऊपर कोई क्लिक करेगा तो ये कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मुझे एनालिटिक्स में शो करके देगा। अब हम लोग चलते हैं वापस एनालिटिक्स में, तो यहाँ पर आप देखोगे हम लोग आ जाते हैं Facebook एनालिटिक्स में और इस पेज को मैं कर देता हूँ लीव। तो UTM Parameters, फिर से मैं आपको याद दिला दूं, UTM Parameters हमारे किस काम आते हैं दोस्तों? UTM Parameters हमारे ट्रैकिंग के काम आते हैं। अगर हमें किसी URL के बेसिस पे ट्रैकिंग करनी, इस ऐड पर क्लिक आया तो वो कहाँ से क्लिक आया, वो जो इन्फॉर्मेशन, मतलब हमने ऐड बनाते ही वक्त ये बता दिया कि अगर इस ऐड के ऊपर क्लिक आएगा तो ये सोर्स, ये मीडियम, ये ऐड कंटेंट, ये सारी इंफॉर्मेशन आप भेजो Facebook एनालिटिक्स में और वहां से हमें पता चल जाएगा। तो मैं अपने पिक्सल में आ जाता हूँ और पिक्सल की एनालिटिक्स को हम लोग यहाँ पर देखते हैं। एक मिनट, मैं इसे बैक भी कर सकता हूँ, ठीक है, यहाँ से, और पिक्सल के एनालिटिक्स एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं। ओके, यहाँ पर ही रुक जाते हैं हम लोग, ये भी पिक्सल की ही एनालिटिक्स है। तो यहाँ पर आप जब एक्टिविटी में जाएंगे, ठीक है, if you go to activity, ठीक है, एक बार इसको मैं वापस जो है वो लोड करता हूँ यहाँ पर ताकि ये लोड हो जाए और आपको चीज़ें समझ में आए कि UTM Parameter, चलो यहाँ तो हमने बना दिया, लोगों ने ऐड के ऊपर क्लिक भी किया, इंफॉर्मेशन कलेक्ट भी हुई, बट गई कहाँ, ठीक है। तो वो मैं आ जाता हूँ यहाँ पर एनालिटिक्स में, एनालिटिक्स एंटिटी, मतलब ये वाला पिक्सल जो एनालिटिक्स कैप्चर कर रहा है, यानी पिक्सल लगा कहाँ पे, हमारी वेबसाइट के ऊपर लगा हुआ है, लोग हमारे ऐड को क्लिक कर रहे हैं Facebook के ऊपर, जा कहाँ रहे हैं, वेबसाइट पे जा रहे हैं, वेबसाइट की इंफॉर्मेशन पिक्सल के थ्रू वापस आ रही है। तो यहाँ पर जब आप एक्टिविटी में जाएंगे, यहाँ पर देखो एक्टिविटी में जाएंगे आप, तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ये बहुत सारे जो हमारे ऑप्शंस हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। इसी में से आपको जो है, जो है मतलब ये जो हमारा सोर्स और मीडियम है ये भी हमें दिखाई देगा। बट आप अगर एक बार ओवरव्यू में देखना चाहें तो यहाँ देख सकते हैं कि हमारे ट्रैफिक का सोर्स क्या है, ठीक है, ट्रैफिक का सोर्स क्या है। तो इन रिपोर्ट्स को जब आप और ज़्यादा ओपन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि किन सोर्स से और किन मीडियम से आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा जो ट्रैफिक है वो आ रहा है। तो वो आपको यहाँ से पता चलता है क्योंकि पिक्सल वो इन्फॉर्मेशन आपकी कैरी कर रहा है। तो अब आपको ये पता करना मुश्किल नहीं है कि एड वन से लोग आ रहे हैं ज़्यादा, है टू से आ रहे हैं, थ्री से आ रहे हैं, फोर से आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, ठीक है। तो पेज व्यूज़ किस सोर्स से हो रहे हैं, मतलब किस स्पेसिफिक एड से हमारे पेज व्यूज़ हो रहे हैं वो हम देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो वो अगर हम मेंशन कर देंगे तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर हमें शो करेंगी कि ट्रैफिक सोर्स हम क्या लेना चाहते हैं, ठीक है। और अगर हम UTM Parameters की बात करें तो जैसे मैं यहाँ UTM Parameters रख देता हूँ, तो कंटेंट, कंटेंट हमने वहाँ पर डिफाइन किया था, तो किस कंटेंट से कितने पेज व्यूज हो रहे हैं वो हमको यहाँ पर शो करेंगे। यहाँ पर अननोन अभी दोस्तों क्यों है, क्योंकि हम लोगों ने अभी तक कोई UTM Parameter यहाँ पर सेट नहीं किया है, इसलिए ये अननोन दिखा रहा है। तो दोस्तों I believe अभी आपको UTM Parameter जैसा एडवांस जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आया होगा कि ये किस तरीके से काम करता है। दोस्तों इस स्पेसिफिक वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.